Assalamu alaikum. Welcome back to my video channel. Today we will continue the topic the three orders of feudalism. तो लास्ट कुछ वीडियोस में हमने डिस्कस किया था feudalism क्या होता है, इसके क्या फीचर्स हैं और कैसे स्टार्ट हो गया ये, फिर रोमन एम्पायर के बारे में थोड़ा सा डिस्कस किया। आज के इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे three orders का पहला ऑर्डर यानी first order that is clergy. Hope आपको ये वीडियो लेक्चर भी पसंद आएगा और आप अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिए। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके सामने जो ये पिक्चर है इसमें जो feudal society थी या फिर यूँ कहेंगे चर्च का जो ऑर्डर था वो दिया गया है। यानी जो feudal society थी उसमें सबसे ज़्यादा रेस्पेक्ट किसको मिलती थी, चर्च में सबसे बड़ा या सबसे पावरफुल या सबसे ज़्यादा रेस्पेक्टफुल पर्सन कौन होता था और लोएस्ट पोजीशन पे कौन होते थे। यहाँ सबसे पहले जो टॉप पे है that's pope, यानी सबसे ज़्यादा रेस्पेक्ट पोप को मिलती थी। उसके बाद कार्डिनल्स थे, फिर उसके बाद Bishops, फिर उसके बाद प्रीस्ट्स, फिर उसके बाद monks एंड nuns. बिल्कुल यही स्ट्रक्चर था यूरोप में ड्यूरिंग the feudalism. तो pope, pope was the spiritual and political leader of the church. Cardinals helped the pope to run the church. Bishops, उसके बाद bishops also served some of the local churches, and then there were the priests. Priests ran individual churches and served lay people directly. Monks and nuns ये सबसे लोवेस्ट होते थे फ्यूडलिस्ट सोसाइटी में। चलिए इस ऑर्डर के बारे में पूरी जानकारी के साथ पढ़ेंगे आने वाले वीडियोस में भी और आज के वीडियो में भी। First order the clergy. Obviously जो फ्यूडलिस्ट ऑर्डर था ये बनाने वाले ही प्रीस्ट्स थे, ये बनाने वाला ही चर्च था, इसलिए हमेशा इन्होंने अपनी पोजीशन टॉप पे रखी। यानी feudalism का जो ये कॉन्सेप्ट है, जो ये चर्च डोमिनेशन थी, जो feudalism में ये चर्च की डोमिनेशन रही, यानी most of the decisions were taken by the church, church authorities. तो इन्होंने जो कुछ भी ये ऑर्डर बनाया था वो उसमें सबसे पहले खुद को रखा, यानी प्रीस्ट्स ने ये ऑर्डर खुद बनाया और खुद ही को खुद ही टॉप पे रखा। So priests placed themselves in the first order, the nobles in the second order and the peasants in the third order. तो लेवल के हिसाब से टॉप पे खुद को, फिर उसके बाद सेकंड कैटेगरी में नोबल्स को, फिर थर्ड कैटेगरी में पीजेंट्स या कल्टिवेटर्स को। Catholic Church had its own laws, owned lands which were given to it by the rulers and could levy the taxes.
पिछले वीडियो में मैंने कहा था जो भी यूरोप में feudalism के दौरान किंग बना वो खुद अपनी मर्ज़ी से किंग नहीं बनता था। उसके लिए ज़रूरी था चर्च अप्रूवल, यानी जो चर्च होते थे, जो बड़े बड़े चर्च होते थे, मोस्टली जो एक बड़ा चर्च होता था पूरी एम्पायर में या पूरे क्रिश्चियन वर्ल्ड में, वो जब तक किसी किंग को अप्रूव नहीं करता तब तक वो किंग नहीं बन सकता था। इन रिटर्न किंग बनने के बाद उन वो उस चर्च को या बाकी चर्चेस को लैंड्स भी देते थे। उनको ये फ्रीडम भी था उन चर्चेस को कि वो अपने लाज खुद बनाएँ। तो इस तरह से जो वेस्टर्न वर्ल्ड था वहाँ पे भी एक बड़ा सा चर्च था। बड़ा डजेंट मीन साइज़ के हिसाब से, it means only one church that controlled other churches as well. तो उसको कैथोलिक चर्च कहते थे, जिसके अपने लाज होते थे, जिसकी अपनी लैंड्स होती थी, जो यूजुअली उसको किंग्स देते थे जब वो कोई किंग बनता था। तो चर्चेस को इतना भी ऑर्डर था, वो टैक्स भी कलेक्ट करते थे लोगों से। Thus the church was powerful institution which did not depend on the king. बल्कि हम ये कहेंगे king was depend on the church for the approval. King was depend on the church for all kinds of his activities. अगर कोई किंग किसी चर्च की बात नहीं मानता या चर्च की बात नहीं मानता, पोप की बात नहीं मानता, उनके लॉज को नहीं मानता या उनकी एक्टिविटीज़ को कर्ब करने की कोशिश करता, इनके इन्फ्लुएंस को रोकने की कोशिश करता, तो उस किंग के खिलाफ सारे लोग जाते थे। बल्कि कभी ऐसा भी हुआ है हिस्ट्री में कि किंग्स को फिर माफ़ी मांगनी पड़ी पोप से अगर उन्होंने कभी ज़्यादती की हो, कभी ऊँची आवाज़ में बात की हो। तो इस तरह से पता चलता है कि चर्च ज़्यादा इम्पोर्टेंट था as compare to the king. तो first order में कौन? clergy. clergy में सबसे पहले कौन? प्रीस्टस, जो अपने आप को हमेशा टॉप पे रखते थे। आपके सामने पिक्चर है, पता चलेगा हेड प्रीस्ट यानी टॉप जो चर्च में एक ही पर्सन होता है बड़ा वाला, तो इसको प्रीस्ट भी कहते हैं, popes भी कहते हैं। आगे चलकर देखेंगे और। तो ये पोप है जो चर्च में यूजुअली एक ही होता है। छोटे चर्चेस में छोटे popes होते हैं, बड़े चर्च में एक बड़ा सा पोप होता है। बिल्कुल उस जुडिशल सिस्टम की तरह जिसमें supreme court at the top एक ही होता है कंट्री में, फिर स्टेट हाई कोर्ट्स होते हैं, फिर लोकल कोर्ट्स होते हैं। बिल्कुल इसी तरह से बड़ा सा चर्च, फिर छोटे छोटे चर्च, फिर विलेज लेवल पे छोटे चर्च। तो हर चर्च में एक पोप, प्रीस्ट्स या बाकी लोग होते थे, लेकिन सबको कंट्रोल करने वाला एक बड़ा सा चर्च जिसको हमने पहले कहा रोमन कैथोलिक चर्च। ये है रोमन कैथोलिक चर्च की पिक्चर और इसमें आप राइट साइड से देख सकते हैं पोप जो सबसे टॉप लेवल पे था, यानी वो एक ही होता था। फिर सेक्युलर clergy या रेगुलर clergy, फिर इसके बाद Bishops या एबॉट्स होते थे, फिर प्रीस्ट्स होते थे या फिर फेयर्स होते थे, फ्रेयर्स होते थे, nuns होते थे, monks होते थे। इन सब के बारे में जानेंगे वन बाय वन।
At the head of the Western Church was a pope. He lived in Rome. The Christians in Europe were guided by bishops and clerics who constituted the first order. तो first order जो feudalism का था इसमें ओबियसली कौन थे? एक तो पोप था, वो हमेशा एक ही होता था, सबसे बड़े चर्च का, वेस्टर्न चर्च का जो हेड होता था that was pope. वो मोस्टली रहता था रोम में, इसलिए उसको रोमन कैथोलिक चर्च कहते हैं, रोमन popes भी कहते थे। चाहे वो किसी भी रीजन का हो, लेकिन जो पोप बनता था वो यूजुअली रहता था वहाँ पे जहाँ पे बुनियाद हो, and that was in Rome. तो क्रिश्चियंस, जो भी क्रिश्चियंस थे यूरोप में, उनको गाइड करने के लिए थे Bishops या फिर clerics, जो बिल्कुल पोप के बाद ऑर्डर में थे, यानी पहले पोप फिर उसके बाद उनको गाइड करने के लिए कुछ और प्रीस्ट्स जिनको कहते थे Bishops या फिर क्लर्क्स। क्लर्क सिंपली असल में वो थे जो रिकॉर्ड रखते थे, किस चीज़ का, डेथ्स का, बर्थ्स का, मैरिजेस का, तो पूरा रिकॉर्ड चर्च खुद मेंटेन करता था। अब Bishops कौन थे? बिल्कुल ये वही काम करते थे जो पोप करता था वेस्टर्न चर्च में। बड़े वाले चर्च में जो काम पोप करता था वही काम Bishops करते थे छोटे चर्च में। So most villages had their own church where people assembled every Sunday to listen to the sermon by the priest and to pray together. Everyone could not become a priest. तो हर संडे चर्च में जमा होना, वहाँ प्रेयर्स करना, वहाँ प्रीस्ट्स की बातें सुनना, या जो भी सरमन्स होती थी, जो भी वो चाहे बाइबल से रिलेटेड हो, कैथोलिक चर्च से रिलेटेड हो, तो ये सुना करते थे एवरी संडे, और आज भी ऐसा होता है। लेकिन हर कोई प्रीस्ट नहीं बन सकता, कुछ लोगों को प्रीस्ट बनने की इजाज़त नहीं थी। ये कौन थे? इनमें सबसे पहले थे सर्फ्स। सर्फ हम बोलते हैं उस पर्सन को जिसकी अपनी कोई ज़मीन नहीं होती, यानी वो कल्टीवेटर जो दूसरे की ज़मीन में काम करता है। एक तो काम करता है, दूसरा वो बाउंड होता है कि वो उस ज़मीन को छोड़कर नहीं जा सकता। से फॉर एग्जांपल मैं एक लैंड ऑनर हूँ, मेरे पास एक बड़ी सी लैंड है, वास्ट लैंड है, मैं इसमें खुद काम नहीं करता, मैंने कुछ लोगों को वहाँ पे काम के लिए रखा है, उनको थोड़ा सा उसमें मिल जाता है, टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट मिल जाता है, लेकिन उनको ये कंडीशन ली जाती है कि आप कभी ये ज़मीन छोड़कर नहीं जाएंगे। And they were the bound, that's why they are called serfs. They don't had their own lands. As, uh, as a result of that they had to work on the particular land, particular land of a landlord. So they were called serfs. They were bound, bounded labor. दूसरी कैटेगरी हो गई वीमेन, और तीसरी कैटेगरी हो गई फिजिकली चैलेंज्ड, जो फिजिकली फिट ना हो, जिनके हाथ पैर आँख कान या इस तरह की कोई प्रॉब्लम हो, वो भी प्रीस्ट्स नहीं बन सकते थे। तो यहाँ पता चलता है तीन कैटेगरीज के लोगों को अलाउ नहीं था प्रीस्ट्स बनने का, सर्फ्स, वीमेन और फिजिकली चैलेंज्ड पीपल जो नहीं बन सकते थे। लेकिन Men who became priests could not marry. अब जो लोग प्रीस्ट बनेंगे मर्दों में, मेल्स में, वो शादी नहीं कर सकते, ये कंडीशन थी पहले। यानी जो भी प्रीस्ट बनेगा, जो भी किसी चर्च में एज अ प्रीस्ट रहेगा, उसको शादी करने की बिल्कुल इजाज़त नहीं थी, उसको पूरी ज़िंदगी गुजारनी थी चर्च के लिए। So bishops were the religious nobility and had the use of a vast estates and lived in the grand palaces. तो पहला हो गया जिसको हमने पोप कहा, उसके बाद जो हमने Bishops कहा। Bishops असल में वो लोग थे जिनके पास लैंड थे, जिनके पास बड़े-बड़े पैलेसेस थे, जो कंट्रोल करते थे लैंड एरिया को, यानी वो यूजुअली चर्च में नहीं रहते थे। और ओब्वियसली अगर उनके पैलेसेस हैं तो उनके बच्चे, उनकी मैरिजेस भी होती थी। They were the married people. Tithe was the tax collected by the church from the peasants and was collected one by tenth of the total produce in a year. तो दसवां हिस्सा, यानी अगर किसी के ज़मीन से सौ के जी निकला तो दस के जी उसको टैक्स देना पड़ेगा टू द चर्च। और इस टैक्स को कलेक्ट करने वाले होते थे Bishops, क्योंकि उनके पास खुद की लैंड्स थे और वो खुद चर्च के नाम पे कंट्रोल भी करते थे पीजेंट्स को, उनसे टैक्स भी लेते थे, और जो टैक्स लेते थे उस टैक्स को कहते थे tithe. So tithe was a tax that was collected by the church from the peasants and obviously it was, uh, one by tenth, यानी दसवां हिस्सा। सौ के जी अगर निकला है तो दस के जी आपको या उसका पैसा आपको चर्च को देना होगा। The church also received endowments and gifts from the rich people. जो अमीर लोग थे वो कभी चर्च को लैंड्स देते थे, कभी पैसा देते थे, कभी ज्वेलरी देते थे, तो जो भी उनके पास होता था वो यूजुअली चर्च को दिया करते थे। अब चर्च को पैसा क्यों देना? क्योंकि कुछ लोगों का मानना था जो चर्च को देगा वो ओबियसली अपने लिए हेवन में एक पैलेस बना रहा है, यानी ये एक रिलीजियस ड्यूटी मानी जाती थी, चर्च को सपोर्ट करना, चर्च को पैसा देना, चर्च की <clears throat> के लिए काम करना, तो ये एक रिलीजियस ड्यूटी समझी जाती थी। So number of ceremonies, customs and symbols of feudal culture were used by the church and the loyalty of the people, such as the use of the term Lord for God and the act of kneeling while praying with hands clasped and head bowed. तो बहुत सी सरमनीज जैसा कि बाकी रिलीजन्स में होता है, जैसे मुस्लिम जब नमाज़ पढ़ते हैं तो उनका एक तरीका है, जैसे हिंदू जब पूजा पाठ करते हैं तो उनका अपना एक तरीका है, या ऐसे सिख्स अपनी पूजा करते हैं, जैसे बुद्धिस्ट्स अपनी पूजा करते हैं, या बाकी। तो क्रिश्चियंस की भी अपने कुछ सिंबल्स हुआ करते थे, कुछ कस्टम्स होते थे और कुछ तरीका होता था। इसमें क्या करते थे, जो सर होता था वो झुका हुआ होता था, जो हैंड्स होते थे वो यूजुअली क्लास्प्ड होते थे। इसी तरह से प्रे करना। लेकिन सबसे ख़ास बात यहाँ पे टर्म यूज़ की जाती थी लॉर्ड फॉर गॉड। ये देखना है, लॉर्ड का असल मकसद यहाँ पे है the controller of a land, और कंट्रोलर ऑफ अ लैंड उसको कहते हैं जो यूजुअली फूड देता है। तो ये टर्म यूज़ की जाती थी गॉड के लिए, और कभी-कभार गॉड की टर्म यूज़ की जाती थी लॉर्ड के लिए। तो यहाँ कभी-कभार ऐसा भी लगता है कि लॉर्ड को, जो फ्यूडल लॉर्ड होता था, लैंड लॉर्ड होता था, उसको गॉड की जितनी पोजीशन दी जाती थी, क्योंकि पीजेंट्स के लिए, कल्टिवेटर्स के लिए, आम इंसान के लिए लॉर्ड ही गॉड था, क्योंकि वो ये समझता था कि मुझे जो कुछ भी मिल रहा है इसी लॉर्ड की वजह से मिल रहा है। बल्कि चर्चेस इस चीज़ को ज़्यादा प्रमोट करते थे that people should believe, peasant should believe, farmer should believe, serf should believe that the Lord is their God because he provides them food and other necessities of life. तो इसीलिए चर्च भी इस चीज़ को ज़्यादा प्रमोट करता था, क्योंकि इन्हीं लॉर्ड से उनको पैसा मिलता था, इन्हीं लॉर्ड से इनको ज़मीन मिलती थी, इन्हीं लॉर्ड से इनको रिचेज़ मिलते थे, इन्हीं लॉर्ड से इनको गिफ्ट्स मिलते थे। तो वो ये नहीं चाहते थे ये ऑर्डर टूट जाए। तो that's why जब कभी लॉर्ड कोई ऐसी हरकत करता जिसे चर्च नाखुश होता, तो यूजुअली ऐसे लॉर्ड को लोगों से दूर भी रखा जाता था, उसके साथ बातचीत नहीं की जाती थी, उसको अपनी जो कहते थे जुरिस्डिक्शन उससे दूर रखते थे, उसको चर्च में आने की इजाज़त नहीं थी। This was the power of a church. आपके सामने यहाँ पे है Bishops, जो इनका अलग एक ड्रेस कोड होता था, यूजुअली वाइट कलर का, जो दिखने में सीधे साधे थे लेकिन रहने वाले थे बड़े बड़े पैलेसेस में, इनकी अपनी बड़ी बड़ी एस्टेट्स थी। जब हम एस्टेट्स की बात करते हैं तो समझ लीजिए कि एक स्टेट इनके पास होता था। तो स्टेट मतलब कितना, जहाँ पे करीबन करीबन पचास साठ लाख लोग इनके कंट्रोल में हो, तो इतने पावरफुल हुआ करते थे ये। ये वही लॉर्ड्स थे जो कभी किंग्स के पास बैठा करते थे, जो कभी किंग के कंट्रोल में होते थे, जो कभी किंग के कोर्ट में हुआ करते थे। अब ये इतने पावरफुल हो गए कि ये अब चर्च के साथ जुड़कर लोगों से पैसा कलेक्ट कर रहे हैं। अब इसी ऑर्डर में हमारे पास है monks in the first order. जैसा हमने पहले बात की popes के बारे में, जो हेड पोप होता था हर एक चर्च में, फिर उसके बाद Bishops होते थे यानी नोबल्स, फिर उसके बाद प्रीस्ट्स या फिर बाकी। तो अब यहाँ पे है monks and nuns. Apart from the church, devout Christians had another kind of organization called monks and nuns. Monk बोलते हैं मेल को, मेल जो डिवोटी होता है क्रिश्चियनिटी का, और नन बोलते हैं फीमेल को। So some deeply religious people choose to live I lived isolated lives in contrast to clerics who lived among us the people in towns and the villages. ये वो लोग थे क्रिश्चियनिटी में जो यूजुअली ना तो शहरों में रहते थे ना ही गाँव में रहते थे, बल्कि दूर किसी अलग प्लेस पे जहाँ पे और कोई ना हो, यानी सेपरेट। ये लोगों से खुद को सेपरेट रखते थे, ये अपने आप को बिल्कुल आइसोलेटेड रखते थे और कभी-कभार वहाँ पे अपना घर बसा देते थे, क्योंकि इनको मैरिज करने की इजाज़त नहीं थी। That's why they used to live in isolated places, mostly in the countryside, mostly in the mountainous regions. और इस तरह से इनकी लाइफ भी थोड़ी सी डिफरेंट थी। So they lived in religious communities called abbeys और monasteries, often in place very far from the human habitation. जहाँ पे ये रहते थे, जो इनकी कम्युनिटीज़ थी, जहाँ पे इनकी ग्रुपिंग्स होती थी, जहाँ पे यूजुअली ये खाते पीते थे, अपना काम करते थे, दे वर कॉल्ड एबीज़ या फिर मोनेस्ट्रीज। आपके सामने मॉन्क एंड नन तो नज़र आएगा आपको पहली पिक्चर में लेफ्ट साइड में कि एक नन यानी औरत ये काम कर रही है खुद ही अपने हाथों से। Same was the case with the male monks. तो मॉन्क हो गया मेल और नन हो गई फीमेल। ये हर जगह पे सेपरेट रहते थे। यूजुअली अगर नन होती तो उनकी अपनी मोनेस्ट्रीज होती थी और अगर monks होते उनकी अपनी सेपरेट अलग मोनेस्ट्रीज होती। The word abbey is derived from the Syriac word that is Abba, meaning father. तो सीरिया का वर्ड है अब्बा, या अरबिक वर्ड भी है अब्बा, इट मीन्स फादर। तो जो वर्ड एबी है ये लिया गया है सीरिया के वर्ड अब्बा से, जिसका मतलब होता है father. So abbey was governed by an abbot और एन एबस। अब ये एबी क्या थी? ये वो प्लेस थी जहाँ पे monks रहते थे, वो लोग जो लोगों से दूर रहते थे, वो लोग जो अपना काम खुद करते थे, वो लोग जिनका काम ही था प्रेयर्स करना और ह्यूमैनिटी के काम करना, यानी दूसरों की हेल्प करना। So the word monastery is derived from the Greek word monos. Monos का मतलब ही होता है समवन हू लिव्स अलोन। तो मोनेस्ट्री भी वही प्लेस है जहाँ पे कोई सिंगल कम्युनिटी रहती थी। अगर वो मोनेस्ट्री monks की है तो वहाँ सिर्फ मॉन्क होंगे यानी मेल्स। अगर वो मोनेस्ट्री फीमेल्स की है तो वहाँ पे होंगे सिर्फ nuns यानी औरतें। जिस तरह से, आ, स्कूल्स की बात करेंगे, boys school, middle boys school and girls school, यानी गर्ल्स में गर्ल्स पढ़ती है, बॉयज़ में बॉयज़। इसी तरह से यहाँ पे अगर एबी है तो वहाँ पे monks रहते थे और जहाँ मोनेस्ट्री होती थी वहाँ पे nuns रहते थे। So two of the well known monasteries were those established by Saint Benedict in Italy, uh, in almost 529 CE and of Cluny in Burgundy in 910 CE.
काफ़ी मशहूर मोनास्ट्रीज़ है यूरोप की, एक है इटली में और दूसरी है बर्गंडी में। तो दोनों को बनाया गया था इसी गर्ज से कि वहाँ पे monks एंड nuns रहे। तो monks took vows to remain in the abbey for the rest of their lives and to spend their time in prayer, study and manual labor like farming. तो जो monks होते थे वो एक कसम भी खाते थे जब वो मॉन्क बनते थे उस टाइम पे कि हम अपनी पूरी ज़िंदगी एबी में रहेंगे, यानी उस मोनेस्ट्री में रहेंगे जो हमारे लिए होगी। वहाँ पे हम प्रेयर्स करेंगे, पढ़ेंगे या फिर जो मैनुअल लेबर होता खुद मेहनत करेंगे और ह्यूमैनिटी के वर्क्स करेंगे, यानी दूसरों के लिए हम काम करेंगे, ऐसा कोई काम जो दूसरों को फ़ायदा दे। So unlike priesthood this life was open to both men and women. लेकिन यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं थी, मॉन्क बनने के लिए कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं थी, नन बनने के लिए कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं थी। इसकी वजह यह है कि इनको चर्च में रहने के लिए नहीं रखा गया था, यानी इनको चर्च में रहने की इजाज़त नहीं थी, इनको सेपरेट अपनी लाइफ अलग करनी थी, बिल्कुल उन मलंगस की तरह, फ़कीर्स की तरह जो अपनी लाइफ को सेपरेट करते हैं लोगों से। तो अगर मैन होंगे तो वो monks हो गए, अगर फीमेल है तो वो nuns हो गए। Except few cases all abbeys were single sex communities. मतलब कुछ केसेस में जहाँ मॉन्क और नन यूजुअली एक ही कंपार्टमेंट, एक ही बिल्डिंग में रहते थे, ज़्यादातर जो मोनास्ट्रीज होती थी वो सिंगल सेक्स कम्युनिटीज़ होती थी। यानी अगर नन है तो वहाँ पे सिर्फ नन ही होगी, कोई मेल पर्सन नहीं होगा। अगर वहाँ पे monks है तो कोई फीमेल नहीं होगी। तो इस तरह से ये पसंद करते थे सेपरेट एबीज़ में रहना, उन मोनास्ट्रीज़ में रहना जहाँ पे जो अपोजिट कम्युनिटी है, अपोजिट सेक्स है, वो साथ में ना हो। अगर मेल है तो सिर्फ मेल, अगर फीमेल है तो सिर्फ फीमेल। तो इस तरह से हमने देखा like priests, monks and nuns did not marry, ये भी मैरिज नहीं करते थे। यूजुअली ऑर्फनेजेस खोलते थे, ऑर्फन बच्चों को पढ़ाते थे, उनको लिखाते थे या उनको पालते थे, इनका यही काम था। तो इनकी कम्युनिटीज़ ज़्यादा से ज़्यादा दस से बीस के आसपास होती थी, यानी दस से बीस लोग एक साथ रहते थे। लेकिन जैसे जैसे ज़्यादा लोगों ने इसमें इंटरेस्ट दिखाया उतनी ही मोनास्ट्रीज़ बड़ी होती गई। उस तरह से फिर हंड्रेड्स तक पहुंच गया, फिर थाउजेंड्स तक पहुंच गया। और इनको चर्च लैंड्स भी प्रोवाइड करता था और साथ में वहाँ पे स्कूल्स भी होते थे, कॉलेज भी होते थे, हॉस्पिटल्स भी होते थे। तो पता चलता है कि जो स्कूल्स, कॉलेजेस या लैंड एस्टेट्स थे ये भी कंट्रोल करते थे। हालांकि ये मैरिज तो नहीं करते थे, इनके बच्चे नहीं होते थे, इस बार इनके हस्बैंड या वाइफ्स नहीं होते थे, लेकिन लैंड को ये कंट्रोल ज़रूर करते थे। किस लिए? क्योंकि जिनको ये पालते थे, जो भी ये ह्यूमैनिटी के वर्क करते थे, उसके लिए ज़रूरी था उनके पास लैंड होना ताकि वो कल्टीवेशन करे, ताकि वो दूसरों की हेल्प करे। ओबवियसली पढ़ाना लिखाना ये सब इनका काम था। या फिर कोई बीमार हो जाए उसकी हेल्प करना, उसको ठीक करना, तो उसको मेडिसिन प्रोवाइड करना, ये सब इनका काम था। लेकिन थर्टीन सेंचुरी के बाद कुछ चेंज आई। Some monk groups called friars choose to move from place to place preaching to the people and living on the charity. Thirteen century के बाद एक और ग्रुप स्टार्ट हो गया जिनको हम कहते हैं वंडरर्स या फ्रेयर्स। ये वो लोग थे जिन्होंने पसंद किया एक जगह रहने के बजाय वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहे और जहाँ जहाँ ये जाते थे वहाँ पे कुछ मांगते थे, बिल्कुल लाइक बेगर्स। तो उनकी लाइफ इसी पे डिपेंड थी, जो कुछ भी उन्हें मिलता था चैरिटी में ये उसी से अपना गुजारा करते, यानी इनका कोई परमानेंट ठिकाना नहीं था। तो ये भी और एक कैटेगरी थी जो क्रिश्चियनिटी में ऐड हो गई। फोर्टीन सेंचुरी के बाद और कुछ चेंज आ गई, जैसे some groups of monks, nuns and friars began to live a luxurious life having a big palace and land estates. तो फोर्टीन सेंचुरी के बाद जो चर्च के प्रीस्ट्स थे, जो monks थे, nuns थे, फ्रेयर्स थे, इन्होंने प्रॉपर्टीज़ बनानी शुरू की, उन्होंने पैलेसेस बनाने शुरू किए, इन्होंने लैंड एस्टेट्स बनाने शुरू किए। अब आप समझ सकते हैं कि feudalism में ऊपर से नीचे तक कितना कंट्रोल था चर्च का। जहाँ पोप लूट रहा है वहीं दूसरी तरफ Bishops, वहीं तीसरी तरफ बाकी जो नोबल्स थे, जो क्लर्क्स थे, जो यहाँ पे monks nuns हमने देखे। तो हर कोई जब प्रॉपर्टी रिटेन करना चाहता है तो सारा प्रेशर आम लोगों पे आता है, क्योंकि क्रिश्चियनिटी में चर्च के हिसाब से ये लोग मैरिज नहीं कर सकते। जब इनके पास प्रॉपर्टीज़ है तो ऑब्वियसली मैरिजेस भी होंगी। तो आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने मैरिजेस भी शुरू की, इन्होंने अपनी फैमिलीज़ को एस्टैब्लिश करना शुरू किया। यानी अब जो ह्यूमैनिटी का पहले वर्क हुआ करता था वो भी स्टॉप होने लगा। अब ये खुद के लिए जीने लगे, अब ये खुद भी टैक्स कलेक्ट करने लगे। तो अब ऊपर से नीचे तक हर कोई टैक्स कलेक्ट करता है and this was the feudal structure of Europe. लेकिन ऐसे लोगों को, monks, nuns या फ्रेयर्स को, इनको जिसने भी अपनी बुक में, अपनी राइटिंग्स में लिखा, उनको क्रिटिसाइज़ ही किया, क्योंकि क्रिश्चियनिटी में या चर्च के हिसाब से इन लोगों को ऐसा नहीं करना था, इन लोगों के लिए ये ऑर्डर्स नहीं थे, इनको ये सब करना अलाउ नहीं था, लेकिन इन्होंने फिर भी किया। दैट्स वाई फिर नाइनटीन्थ या ट्वेंटीथ सेंचुरी में जो रिवोल्ट्स आए, रिवोल्यूशंस आ गए, जैसे फ्रांस में आ गया, इंग्लैंड में भी आ गया और रशिया में भी आ गया, सबसे पहले इन्हीं लोगों को पकड़ा गया, क्योंकि यही वो लोग थे जो लूट प्लंडर बहुत ज़्यादा करते थे, वो भी in the name of religion. आने वाले वीडियो लेक्चर्स में हम पढ़ेंगे चर्च एंड द सोसाइटी, और होप आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर तक अल्लाह हाफिज़, एंजॉय द डे।